नमस्कार, चार का चक्रव्यूह देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ सबा शाहिद शेख। नेता हो या अपराधी, आतंकी हो या जिहादी, जो भी गलत करेगा वो चक्रव्यूह के चक्र से नहीं बचेगा। उनके कारनामों को एक्सपोज करूंगी, एक एक करके पूरी डिटेल में इनके गुनाहों का काला चिट्ठा खोलूंगी। तो चलिए बताते हैं आज के वो कुछ नाम जो चक्रव्यूह के चक्र में आ गए। सबसे पहले बात छापेमारी की, दूसरी खबर में बात बंदूक वाले हेडमास्टर की, तीसरी खबर में बात आतंकी की, चौथी खबर में बात दरोगा की। सबसे पहले बात छापेमारी की। उत्तर प्रदेश के शामली में NIA और STF की टीम ने मिलकर छापेमारी की है। इस दौरान पुलिस ने यहां से गिरफ्तार आईएसआई एजेंट कलीम के माता-पिता से घंटों पूछताछ की है। कलीम को NIA ने इसी साल अगस्त के महीने में गिरफ्तार किया था। गिरफ्तारी से छह दिन पहले ही वो पाकिस्तान से लौटा था। आरोप है कि कलीम अवैध असलहों को इकट्ठा करके अलग-अलग इलाकों में सप्लाई किया करता था। NIA और यूपी STF की टीम ने शामली के सदर कोतवाली क्षेत्र का नकुआ रोड पर छापेमारी की। वहीं जानकारी के मुताबिक छापेमारी के दौरान NIA ने आईएसआई एजेंट कलीम के माता-पिता से घंटों तक पूछताछ की। कलीम और उसके माता-पिता एक साल से पाकिस्तान की जेल में रह रहे हैं। उन पर हथियारों की तस्करी का आरोप था। पूछताछ के बाद NIA और STF की टीम वापस रवाना हो गई। इससे पहले अगस्त महीने में NIA ने शामली के मोमिनपुर से आईएसआई एजेंट कलीम को गिरफ्तार किया था। पूछताछ में कलीम ने कई सनसनीखेज खुलासे करते हुए बताया था कि वो छह दिन पहले ही पाकिस्तान से भारत आया था। भारत में रहकर वो अवैध हथियारों की सप्लाई किया करता था। इसके अलावा मुस्लिम युवाओं को भी बहला फुसलाकर उनका ब्रेन वॉश किया करता था। कलीम हिंदुस्तान में जिहाद फैलाता था और मुस्लिम युवाओं का ब्रेन वॉश करता था। वो आतंकी दिलशाद उर्फ मिर्जा उर्फ खालिद हाफिज से व्हाट्सएप चैट भी किया करता था। इसके अलावा वो भारतीय सुरक्षा बलों से जुड़ी जानकारी और फोटो पाकिस्तान भेजता था। उसके पास से STF को फर्जी आईडी पर लिए सिम के साथ दो मोबाइल, उर्दू में लिखे कई पेपर और दस्तावेज भी बरामद हुए थे। NIA ने इस सिलसिले में कलीम के माता-पिता से भी पूछताछ की है। दूसरी खबर में बात करेंगे बंदूक वाले हेडमास्टर की। उत्तर प्रदेश के Aligarh में एक अजीब घटना सामने आई है। यहाँ एक स्कूल के हेडमास्टर कंधे पर बंदूक टांगकर बच्चों को पढ़ाने पहुंच गए। इस घटना का वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। तो जिले के बेसिक शिक्षा अधिकारी ने जांच बैठा दी। वहीं जांच रिपोर्ट आने के बाद हेडमास्टर को सस्पेंड कर दिया गया है। इसी मामले में इस स्कूल की सहायक अध्यापिका पर भी अनुशासनहीनता का मामला सामने आने पर बीएसए ने उन्हें भी सस्पेंड किया है। मामला लोधा थाना क्षेत्र में पूर्व माध्यमिक विद्यालय हयातपुर बिझोड़ा का है। ग्रामीणों ने बताया कि इस स्कूल में तैनात हेडमास्टर धर्मेंद्र कुमार शर्मा आए दिन बच्चों के साथ गाली गलौज करते हैं, यहाँ तक कि गांव की महिलाओं के साथ भी अभद्र व्यवहार करते हैं। इसको लेकर गांव में पहले से ही आक्रोश था। इस बीच ग्रामीणों ने स्कूल में हो रहे निर्माण कार्य की शिकायत ग्राम प्रधान मुनेंद्र कुमार से की तो वो खुद स्कूल पहुंच गए और निर्माण सामग्री की जांच करने लगे। इस बात से नाराज हेडमास्टर बंदूक लेकर स्कूल पहुंच गए। कंधे पर बंदूक लटकाकर स्कूल में उनके घूमने का वीडियो अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। इस वीडियो को देखकर गांव के लोग आक्रोशित हैं। वहीं इसी वीडियो को टैग करते हुए ग्राम प्रधान ने भी बीएसए और पुलिस को शिकायत दी। इसके बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने लोगों को शांत कराया। वहीं बीएसए ने मामले की जांच कराई। इसमें हेडमास्टर पर लगे आरोपों की पुष्टि हुई। इसके बाद बीएसए ने मौके पर ही हेडमास्टर को सस्पेंड कर दिया। बेसिक शिक्षा अधिकारी राकेश सिंह ने बताया कि हेडमास्टर के बंदूक लेकर स्कूल में आने की सूचना मिली थी। इस सूचना पर तहसीलदार और एबीएसए ने मौके पर पहुंचकर जांच की। उनकी जांच में हेडमास्टर दोषी पाए गए हैं। इसके बाद उन्हें सस्पेंड किया गया है। उन्होंने बताया कि इस स्कूल में एक सहायक अध्यापिका को भी अनुशासनहीनता के चलते निलंबित किया गया है। तीसरी खबर में बात करेंगे आतंकी की। यूपी एटीएस के हाथ बड़ी सफलता लगी। एटीएस ने आईएसआईएस से जुड़े दो आतंकियों को Aligarh से गिरफ्तार कर लिया है। बताया जा रहा है कि ये दोनों संदिग्ध आतंकी उत्तर प्रदेश में बड़ी आतंकी घटना को अंजाम देने के फिराक में थे। दोनों ने आईएसआईएस की शपथ पहले से ही ले रखी है। एटीएस ने इनके पास से कई उपकरण बरामद किए हैं। आईएसआईएस मॉड्यूल से जुड़े इन संदिग्धों का नाम अब्दुल्ला अरसलान और माज बिन तारिक है। दोनों ही आईएसआईएस के पुणे मॉड्यूल से जुड़े थे। ये NIA और दिल्ली स्पेशल सेल के गिरफ्तार किए गए शहनवाज और रिजवान के साथ मिलकर केमिकल अटैक की प्लानिंग कर रहे थे। वहीं आपको बता दें कि पकड़ा गया अब्दुल्ला अरसलान Aligarh Muslim University के पेट्रोकेमिकल इंजीनियरिंग में बीटेक कर चुका है। आईएसआईएस के हैंडलर्स ने अब्दुल्ला अरसलान और माज बिन तारिक का पुणे मॉड्यूल से संपर्क कराया था। पुणे मॉड्यूल माइनिंग और पेट्रोकेमिकल के एक्सपर्ट लड़कों को जोड़कर बड़े केमिकल अटैक के लिए संसाधन जुटा रहा था। वहीं पुणे मॉड्यूल के तार चंदौली से भी जुड़े हैं। अब तक की जांच में पकड़े गए दोनों संदिग्धों के चंदौली में संपर्क और चंदौली जाने की बात सामने आई है। फिलहाल हर एंगल से यूपी एटीएस जांच कर रही है। गौरतलब है कि Aligarh से पकड़े दोनों संदिग्धों अब्दुल अरसलान और माज बिन तारिक से यूपी एटीएस के साथ साथ महाराष्ट्र एटीएस और राजस्थान पुलिस भी पूछताछ करेगी। वहीं पूछताछ में आईएसआईएस से जुड़े अन्य सदस्यों के बारे में भी जानकारी मिल सकती है।
चौथी खबर में बात दरोगा की। यूपी के Kaushambi में चौकी के अंदर बनियान और गमछा में फरियाद सुनने वाले दरोगा पर एक्शन लिया गया है। SP ने दरोगा को तत्काल प्रभाव से लाइन हाजिर कर दिया है। साथ ही विभागीय जांच के आदेश दिए हैं। दरोगा का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद यह एक्शन हुआ है। वीडियो में दरोगा को बनियान गमछा पहनकर पीड़ित महिलाओं की फरियाद सुनते देखा जा सकता है। वहीं वीडियो वायरल होते ही पुलिस अधिकारियों में हड़कंप मच गया। मामले में SP ने जांच के आदेश दिए। उन्होंने कहा कि जांच के बाद कार्रवाई की जाएगी, जिसके बाद अब इस मामले में कार्रवाई की गई। गौरतलब है कि वीडियो में दरोगा बनियान और गमछा लपेटकर फरियाद सुनते नजर आ रहा है। वहीं सामने तीन महिलाएं बैठी दिख रही हैं। बताया यह भी जा रहा है कि महिलाएं किसी बात को लेकर सिंघिया चौकी पहुंची थी, जहां दरोगा कुर्सी पर बनियान और गमछा लपेटकर बैठे थे। जब महिलाओं ने दरोगा को इस हालत में देखा तो वो सन्न रह गई। किसी ने अपने मोबाइल से वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया, जिसके बाद देर रात SP ने चौकी प्रभारी को लाइन हाजिर करते हुए विभागीय जांच सिराथू सीओ को सौंप दी है। दरअसल पूरा मामला कोखराज थाना क्षेत्र के सिंघिया चौकी का है। बताया जा रहा है कि बालक मऊ गांव में दो पक्षों में कुछ घरेलू विवाद हो गया था। इसी बात को लेकर महिलाएं सिंघिया चौकी गई थी। आरोप है कि चौकी प्रभारी रामनारायण सोनकर महिलाओं के सामने बनियान और गमछा लपेटकर आ गए। दरोगा जी अपने ऑफिस की कुर्सी पर बैठकर महिलाओं से बातचीत करने लगे। हालांकि महिलाएं ऐसी हालत में चौकी इंचार्ज को देखकर हिचकिचाई, लेकिन मजबूरी में उन्होंने अपनी फरियाद बताई। फिलहाल SP ब्रिजेश श्रीवास्तव ने खबर का संज्ञान लेते हुए चौकी प्रभारी रामनारायण सोनकर को तत्काल प्रभाव से लाइन हाजिर कर दिया है। साथ ही मामले की जांच सिराथू क्षेत्र अधिकारी अवधेश विश्वकर्मा को सौंप दी गई है। फिलहाल के लिए चार कचकड़ी में इतना ही। बाकी तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV uttar pradesh. नमस्कार।